गर्मी का जो दौर अभी है, ये दौर मैंने भी अपने लाइफ में, मैंने क्या बहुत लोगों ने, किसी ने नहीं देखा है जितनी गर्मी अभी पड़ रही है। ये बहुत ख़राब सीज़न चल रहा है अभी सबके लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, जो भी लोग हैं, जो भी लोग जो मार्केट, जो घर से बाहर जॉब कर रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ख़राब दौर है ये। आप रात में सो रहे हैं, सुबह उठते हैं तो एक, एक दो गिलास पानी ज़रूर पिएँ आप। दिन भर में आप नींबू पानी का सेवन ज़रूर करें। आप एकदम चिल्ड एसी में हैं, फिर बाहर निकल रहे हैं, सर्द गर्म होता है, इस कारण से हमने देख रहे हैं बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं, फीवर लेके आ रहे हैं। और अगर मॉर्निंग वॉक वगैरह आप करते हैं तो सुबह में आप पाँच छः बजे कर लिए तो कर लिए, छः सात सात बजे के बाद आप मॉर्निंग वॉक नहीं करें। शाम में भी जो है आप सात आठ बजे के बाद ही करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
मई के महीने में देश भर में लोकसभा चुनाव के कई रिकॉर्ड टूट रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि आईपीएल की बात करें तो आईपीएल में भी कई रिकॉर्डें चौके ने तोड़ चुके हैं। आपको बता दें कि ऐसे में हम आज उस रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं जिस रिकॉर्ड ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। नमस्कार, मैं स्वीटी शर्मा और आप देख रहे हैं एनबीसी 24। आज हमारे खास पेशकश फिट है तो हिट में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज हमारे साथ खास कार्यक्रम में खास मेहमान जुड़ चुके हैं, जाने माने पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर प्रकाश सिन्हा जुड़ेंगे, बात करेंगे। सर बहुत बहुत स्वागत है पहले सर।
नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रकाश सिन्हा हूँ। मैं पटना के पारस एच एम आर आई हॉस्पिटल में सीनियर चेस्ट फिजिशियन हूँ। मैं डिपार्टमेंट का एच ओ डी हूँ। और जैसा इन्होंने कहा कि देश में बहुत सारे आई पी एल चल रहा है, इलेक्शन चल रहा है, आई पी एल ख़त्म हो गया, इलेक्शन चल रहा है अब। और बाकी जो गर्मी का जो दौर अभी है, ये दौर मैंने भी अपने लाइफ में, मैंने क्या बहुत लोगों ने, किसी ने नहीं देखा है जितनी गर्मी अभी पड़ रही है। हिसाब से गर्मी शुरू में आई, फिर बीच में नॉर्मल भी टेम्परेचर, फिर गर्मी जो इधर बढ़ा है पाँच सात दिन से, ये बहुत ख़राब सीज़न चल रहा है अभी सबके लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, जो भी लोग हैं, जो भी लोग जो मार्केट, जो घर से बाहर जॉब कर रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ख़राब दौर है ये। ये घर से निकलना मुश्किल हो रहा है, लोगों को घर से निकलना मुश्किल हो रहा है। मेरा एक ही हिदायत है आप सभी से कि जब भी आप घर से बाहर निकलें तो <clears throat> आपका हाइड्रेशन प्रॉपर होना चाहिए। आप रात में सो रहे हैं, सुबह उठते हैं तो एक, एक दो गिलास पानी ज़रूर पिएँ आप। दिन भर में आप नींबू पानी का सेवन ज़रूर करें, हमेशा नहीं करें पर नींबू पानी का सेवन ज़रूर करें। और आप हमेशा ठंडे पानी का सेवन नहीं करें।
और ऐसा भी नहीं कि गर्म पानी पिए आप, गर्मी है तो गर्म पानी आप पी नहीं सकते हैं, बट एकदम जो चिल्ड वाटर होता है आइस डाल के या तुरंत फ्रिज से निकाले तुरंत पी गए, वो काम नहीं करें। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से और ज़्यादा गर्म पानी पीने से भी हमारे बॉडी में बहुत सारे कीटाणु जो होते हैं, जो बॉडी के अंदर रहते हैं, जो हमारे बॉडी के लिए लाभदायक होते हैं, वो कीटाणु ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। इसलिए आपको पाचन क्रिया में आपको दिक्कत हो सकती है। अंदर के जो हमारे जो मसल्स होते हैं, जो हमारे टिश्यूज़ होते हैं, उनको भी दिक्कत होती है। इस कारण से जो भी हमारा हम लोग का जो होता है, जो डाइजेशन होता है, वो थोड़ा इम्प्रॉपर होता है।
सर, एक और सवाल हम मेरा आपसे है कि जिस तरीके से लोग एसी में रहते हैं फिर बाहर निकलते हैं तो कहीं इससे तो कुछ नुकसान नहीं होगा तापमान?
इसे ज़रूर, अगर आप एसी में हैं, नॉर्मल एसी में अगर आप हैं तो बाहर निकल रहे हैं तो आपको उतना आपको शरीर पे इफेक्ट नहीं पड़ता है। आप एकदम चिल्ड एसी में हैं, फिर बाहर निकल रहे हैं, सर्द गर्म होता है, इस कारण से हमने देख रहे हैं बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं, फीवर लेके आ रहे हैं और उनको फीवर लेके आते हैं, एपेटाइट कम हो रहा है होता है उनका, तो हम लोग पकड़ते हैं कि आपको बीमारी कौन सा है, देखते हैं हम लोग। इसमें ठंडा गर्म की वजह से उन्हें बहुत तरह के जो फीवर का या और भी डिहाइड्रेशन का शिकार हो रहे हैं वो लोग।
सर, बुजुर्गों के लिए क्या सलाह देंगे, कैसे बुजुर्ग बचें?
बुजुर्ग ये सलाह मेरा रहेगा कि कभी भी आप ज़्यादा गर्मी हो तो आप निकले नहीं, आप घर में ही रहें और घर में ऐसा नहीं खिड़की दरवाज़ा खोल के रहें, एसी चलाएं थोड़ा देर चलाएं फिर बंद कर दें। घर का टेम्परेचर जब बढ़ने लगे, ज़्यादा बढ़े, तभी एसी चलाएं आप। और अगर मॉर्निंग वॉक वगैरह आप करते हैं तो सुबह में आप पाँच छः बजे कर लिए तो कर लिए, छः सात सात बजे के बाद तो मॉर्निंग वॉक नहीं करें। शाम में भी जो है आप सात आठ बजे के बाद ही करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
सर, अस्थमा और सीओपीडी के मरीजों को कैसे बचना चाहिए?
देखिए, अस्थमा और सीओपीडी के पेशेंट जो होते हैं वो लोग इम्यूनोलॉजिकली काफ़ी वीक होते हैं और उन लोग को मेरा ये सलाह रहेगा कि अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं और आपको अगर सांस की परेशानी होती होती होगी, क्यों नहीं होगी, डिहाइड्रेशन जब होता है तो बॉडी में हर जगह से आपका वाटर लूज़ होता है, लंग्स पर भी इफेक्ट पड़ता है। हमेशा इन्हेलर अपने साथ रखें और जब भी आपको दिक्कत लगे, सांस की परेशानी लगे, आप अपने पास जो होता है शॉर्ट एक्टिंग जो ब्रोंकोडायलेटर होता है, आप पंप मार के आप ले सकते हैं।
डिहाइड्रेशन के प्रॉब्लम से कैसे बचे सर? आजकल युवा जो हैं अपने ऑफिस जा रहे हैं, ट्रैवलिंग के से ज़्यादा हो रहा है, तो ट्रैवलिंग में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होता है लोगों को, तो इससे डिहाइड्रेशन हो जाता है, तो फिर कैसे डिहाइड्रेशन से बचें?
देखिए, डिहाइड्रेशन का मैंने जैसे बताया कि आप सुबह उठ के आप पानी दो गिलास ज़रूर पिएँ और दिन भर में अपने पास ज़रूर बॉटल रखें और उससे पानी पीते रहें। कम से कम चार लीटर से पाँच लीटर पानी दिन भर में पीना बहुत ज़रूरी है इस गर्मी के सीज़न में, इस कड़ी धूप के सीज़न में। एकदम पिए आप और जहाँ मिले वहाँ साफ़ पानी पिए आप। अभी क्या है कि बहुत सारे कॉलरा के भी पेशेंट वो डिहाइड्रेशन की वजह से और दस्त के भी पेशेंट बहुत आ रहे हैं।
और लूज स्टूल होता है पेशेंट को, जो आता है फीवर हो रहा है, लूज स्टूल हो रहा है, खांसी हो रहा है, तो हम समझ रहे हैं कि ये गर्मी का ही प्रकोप है। पानी खूब पिए, बाहर का सामान बिल्कुल नहीं खाएं आप, घर का ही सामान खाएं, टिफ़िन लेके जाएं और जितना अवॉइड कर सकें बाहर का पानी भी नहीं पिए आप, इससे बचना है।
सर, जिस तरीके से लोग बाहर निकलते हैं, उसके बाद घर जाते हैं, तुरंत नहाने लग जाते हैं, उनको लेकर क्या कहें?
देखिए, घर जाने के बाद तुरंत नहीं नहाना है आपको, पहले आपको टेम्परेचर को आप नॉर्मल पर लेकर आइए। आप बाहर घूम रहे हैं तो आपका टेम्परेचर थोड़ा हाई होता है, घर जा रहे हैं तो घर का टेम्परेचर अंदर का जो होता है आपके बाहर के टेम्परेचर से थोड़ा कम होता है। तो बेटर कि कुछ देर आप घर में विश्राम करें, आधा घंटा हो जाए, जब टेम्परेचर लगे कि बॉडी का टेम्परेचर जो है घर का टेम्परेचर के बराबर हो जाए तो आप नहाने के लिए जाएं। नहाने के लिए भी एकदम ठंडे पानी से नहीं नहाएं आप, आप पानी जो नॉर्मल पानी है उससे आप नहाएं, बिल्कुल शरीर आपका ठीक रहेगा।
सर, आने वाले सालों में जिस तरीके से कहीं ना कहीं पॉल्यूशन भी है, ब्रीदिंग वाले को बहुत दिक्कत भी हो रहा है, तो किस तरीके से उन्हें सामना करना पड़ सकता है आने वाले सालों में ब्रीदिंग प्रॉब्लम वालों को?
देखिए, आने वाले साल में क्या है कि आप जब तक आप अपने एरिया के आसपास के पॉल्यूशन को आप दूर नहीं कीजिएगा, आप हमेशा आपको सांस की परेशानी होते रहेगी। एसी में क्या है, टेम्परेचर क्यों बढ़ रहा है, अभी गर्मी में टेम्परेचर क्यों बढ़ा हुआ है इतना? ऐसा नहीं कि टेम्परेचर बहुत हाई है, हर हो क्या रहा है कि हर एक घर में लोग एसी चला रहे हैं, कोई एक नहीं।
चालीस पार हो गया है सर टेम्परेचर,
हाँ, चौवालीस पार क्यों हुआ है? क्योंकि हर एक घर में एक एसी नहीं दो एसी लोग चला रहे हैं। रोड पर गाड़ी गाड़ियाँ दौड़ रही हैं, सब एसी वाली गाड़ियाँ दौड़ रही हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि पहले से जो पॉल्यूशन था उससे पॉल्यूशन का लेवल काफ़ी बढ़ते चला जा रहा है। इस कारण से जो टेम्परेचर है, जो आउटसाइड टेम्परेचर है, वो चौवालीस पार ही जाएगा। देखते हैं रात में टेम्परेचर थोड़ा गिरता है, क्यों गिरता है? क्योंकि गाड़ियाँ नहीं चलती हैं, एसी केवल चलते रहती हैं, पॉल्यूशन बहुत कम होता है।
पॉल्यूशन थोड़ा कम होता है।
आने वाले सालों में इस तरह से गर्मी पड़ती रही तो पॉल्यूशन का लेवल और बढ़ते चला जाएगा। घर घर लोग एसी का इस्तेमाल करते चले जाएंगे। जहाँ जहाँ पेड़ कट रहा है आप रोके वहाँ, ताकि आपको जो ऑक्सीजन का लेवल जो है जहाँ कम हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड लेवल जहाँ बढ़ते चला गया, तो आपको और परेशानियाँ होने वाली है आगे चल के।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। तो आपने सुना कि हमारे साथ खास कार्यक्रम में खास मेहमान डॉक्टर प्रकाश सिन्हा जुड़े हुए थे। उन्होंने तमाम बातों को लेकर क्या कुछ कहा, जिस तरीके से प्रचंड गर्मी ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है, इससे बचने के लिए तमाम बातों को लेकर उन्होंने विस्तार से बताया। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें NBC 24। धन्यवाद।